सिविल सर्विस परीक्षा की तैयारी कर रहे मेरे प्यारे नौजवान साथियों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे E-COMMERCE इस टॉपिक पर कुछ बातें करने जा रहा हूँ, लेकिन इस रूप में नहीं कि E-COMMERCE क्या होता है, बल्कि इस रूप में कि कैसे ये हमारे देश की अर्थव्यवस्था के लिए एक प्रकार से जबरदस्त खतरे की घंटी है, या यूँ कह लीजिए कि ये खतरे का कहीं न कहीं नगाड़ा जैसा ही है। देखिए, ये बात आप कहें मैं कहूँ तो शायद उतना वजन नहीं रखेगा, कोई उद्योगपति कहे तब भी शायद उतना मायने न रखे, लेकिन कल्पना करके देखिए कि यदि इसी तरह की बात हमारे मंत्री कहें, और वह भी सामान्य मंत्री नहीं, ऐसे मंत्री जो केंद्र सरकार में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय संभाल रहे हों, जिनका नाम आप जानते हैं piyushgoyal है, तब डेफिनेटली वह हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण बात हो जाती है और इस पर विचार किया ही जाना चाहिए। और ये विषय ऐसा है जो हमारे देश की अर्थव्यवस्था से सीधे-सीधे जुड़ा हुआ है, देश की अर्थव्यवस्था के बहुत ही व्यावहारिक पक्ष से जुड़ा हुआ है, हमारे देश में रोजगार के अवसरों और जीविका के साधन से जुड़ा हुआ है। इसलिए एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से यह टॉपिक अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो फ्रेंड, सबसे पहले तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि आप नेक्स्ट ईयर के लिए E-COMMERCE को एक महत्वपूर्ण टॉपिक मानकर चलें, प्री की दृष्टि से भी और मेंस की दृष्टि से भी, राइट। आइए अब हम लोग इस पर आगे की जो बातें हो सकती हैं उस पर बातें करते हैं। मैं अपने ऑनलाइन स्टूडेंट्स को याद दिलाना चाहूंगा कि इस टॉपिक पर मेरा एक बहुत ही डिटेल में लेक्चर है जिसमें मैंने बहुत ही व्यावहारिक स्तर पर इस विषय को समझाने की कोशिश की है। बेहतर होगा कि मैं अपनी बात मंत्री के स्टेटमेंट से ही शुरू करूँ कि मंत्री महोदय ने क्या कहा है, क्योंकि उन्होंने जिस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया है और जिस तरह की बातें हम सबके सामने रखी हैं वो अपने आप में बहुत दमदार है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। और याद रखिए कि जब कोई मंत्री अपने मंत्रालय से संबंधित बात कहता है तो ये उसकी अपनी बात नहीं होती, ये भारत सरकार की बात होती है, ये केंद्र सरकार की बात होती है, यानी कि वह देश की बात होती है, राइट। तो आइए पहले एक दो स्टेटमेंट्स देख लेते हैं कि piyushgoyal जी ने क्या कहा। ध्यान से सुनिएगा, तभी आप बातों को समझ पाएँगे, नहीं तो सामान्य सा स्टेटमेंट आपको लगेगा, लेकिन मैं जो पढ़ने जा रहा हूं वह स्टेटमेंट सामान्य सा स्टेटमेंट नहीं है, क्योंकि उसी स्टेटमेंट में तो आपको खतरे की घंटी की आवाज सुनाई देगी। तो देखिए मंत्री क्या कहते हैं। दिग्गज E-COMMERCE कंपनियों की, दिग्गज यानी कि जो बड़े-बड़ी जो E-COMMERCE कंपनियाँ हैं, amazon है, फ्लिपकार्ट है, सब बड़ी-बड़ी E-COMMERCE कंपनियाँ हैं, swiggy है, zomato है, बड़ी-बड़ी E-COMMERCE कंपनियाँ हैं। दिग्गज E-COMMERCE कंपनियों की कम कीमत पर सामान बेचने की नीति और इस क्षेत्र की तेज वृद्धि।
फक्र करने की नहीं बल्कि फिक्र करने की बात है। कितना खूबसूरत वाक्य है ना, फक्र करने की बात नहीं है, ये गर्व की बात नहीं है। देखिए, वैसे तो गर्व की बात होगी, पहली बात तो है कि कम कीमत पर सामान मिल रहा है, तो उपभोक्ता की दृष्टि से तो ये बहुत अच्छी बात है कि ये जो बड़ी-बड़ी दिग्गज कंपनियां हैं हमारे उपभोक्ताओं को कम कीमत पर सामान उपलब्ध करा रही हैं, तो ये तो अच्छी बात है। और फिर कह रहे हैं कि तेज वृद्धि, यानी कि ये जो E-COMMERCE कंपनियां हैं ये बहुत रफ्तार से बढ़ रही हैं, इनकी आय बहुत तेजी से बढ़ रही है, इनकी बिक्री बहुत ज्यादा हो रही है, तो ये कहीं ना कहीं हमारी अर्थव्यवस्था को गति प्रदान कर रही है। तो ये भी फक्र करने की बात है, गर्व की बात है। अगर सामान्य तौर पर सोचेंगे तो आपको लगेगा कि ये तो गर्व की बात होनी चाहिए। यही तो इस वाक्य की खूबसूरती है। मंत्री महोदय कह रहे हैं कि दिग्गज E-COMMERCE कंपनियों की कम कीमत पर सामान बेचने की नीति और इस क्षेत्र की तेज वृद्धि फक्र करने की नहीं बल्कि फिक्र करने की बात है, चिंता की बात है। अगर ये रिकॉर्ड में दिखाई दे रहा है कि ऐसा हो रहा है तो हमें चिंता करनी चाहिए, क्योंकि इससे आम खुदरा क्षेत्र में रोजगार घट सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि इससे आम खुदरा क्षेत्र में रोजगार घट सकते हैं, राइट। इसके बाद बाकायदे मंत्री महोदय जी ने एक हमें बहुत खूबसूरत डेटा भी दिया है और ये डेटा आपको नोट कर लेना चाहिए। उन्होंने कहा है कि इस समय हमारे देश के शहरों में लगभग एक करोड़ के आसपास खुदरा दुकानदार हैं, यानी कि रिटेलर हैं, छोटे-छोटे दुकानदार जो रिटेल में सामान बेचते हैं। छोटे-छोटे तो नहीं कहना चाहिए, जो रिटेल में बेचते हैं। रिटेल में सामान खरीदने के लिए आप क्या करते हैं? आप उन दुकानों पर जाते हैं, सामान देखते हैं, मोल भाव करते हैं, फिर खरीद के ले आते हैं। E-COMMERCE में ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, आप बस ऑर्डर दे देते हैं, सामान आपके घर पर पहुंच जाता है, पेमेंट हो जाता है, आपको जाने की जरूरत नहीं, किसी से बात करने की जरूरत नहीं। तो ये जो रिटेलर्स हैं, जहां आपको जाकर सामान खरीदना पड़ता है, शहरों में इनकी संख्या एक करोड़ से अधिक है और देश भर में दस करोड़ से अधिक खुदरा कारोबारी हैं, यानी कि रिटेल शॉपकीपर्स हैं, दस करोड़ से अधिक। दोस्तों, अगर हम इसे थोड़ा सा कैलकुलेट कर लें कि मान लीजिए कि एक दुकानदार है, वो दुकान चला रहा है और अपने परिवार का भरण पोषण कर रहा है। चलिए हम कम से कम ले लेते हैं, तो उसके भरण पोषण से या कि उस एक दुकान से चार लोगों की आजीविका चल रही है। वो दुकान से जो कमा रहा है उसमें उसके खुद का जीवन चल रहा है, उसकी पत्नी है, दो बच्चे हैं, आश्रित है, जो भी कह लीजिए, चार लोग। अगर इस चार में आप दस करोड़ का गुणा कर दें तो चालीस करोड़ लोगों की आजीविका रिटेलर्स के भरोसे चल रही है। और खतरा किस पर है? इन रिटेलर्स पर है। तो आपको नहीं लग रहा है कि जो खतरा है वो चालीस करोड़ लोगों के जीवन पर है? इसे ही मंत्री कह रहे हैं यहां कि ये फक्र करने की बात नहीं है, यह फिक्र करने की बात है।
इसका रेफरेंस देख लेते हैं कि उन्होंने ये बात किस संदर्भ में कही। अभी मंत्री जी ने एक रिपोर्ट जारी की है, उस रिपोर्ट का शीर्षक है भारत में रोजगार एवं उपभोक्ता कल्याण पर E-COMERCE का शुद्ध प्रभाव। बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है और मैं जो बात कह रहा हूँ ये उसी दौर की है जब वो इस रिपोर्ट को जारी कर रहे थे। दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। देखिए, बहुत ही व्यावहारिक मुद्दे इसमें उठाए गए हैं कि ये जो E-COMERCE कंपनियाँ हैं इनका सही तरीके से किस तरह का प्रभाव पड़ रहा है। किन बातों पर? दो बातें हमारे सामने रखी हैं, एम्प्लॉयमेंट पर और उपभोक्ता कल्याण पर। एम्प्लॉयमेंट का तो आपने देख लिया कि धीरे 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 ये जो रिटेलर्स हैं ये रिटेलर्स मार्केट से गायब होते चले जाएँगे। रोजगार पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बहुत स्पष्ट है। देखिए, जब हम रोजगार की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम नौकरी की बात कर रहे हैं। रोजगार का मतलब होता है व्यवसाय, उसमें नौकरी भी शामिल है और अगर हम अपना काम कर रहे हैं, अपनी दुकान चला रहे हैं तो वो भी शामिल है, कृषि भी शामिल है, एक व्यापक शब्द है। तो क्या प्रभाव पड़ेगा यहाँ हम देख चुके हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही व्यावहारिक टॉपिक हो गया है। देखिए, वो फिर और एक डेटा देते हैं। वो डेटा देते हैं कि मुझे इसमें गर्व महसूस नहीं होता कि 10 साल के बाद हमारा आधा बाजार E-COMERCE नेटवर्क का हिस्सा बन जाएगा। यह चिंता की बात है। दोस्तों, ये तो अभी की स्थिति है। 10 वर्ष बाद ये प्रोजेक्ट किया गया है कि ये पूरा का पूरा जो हमारा बाजार है इसकी आधी बिक्री E-COMERCE के जरिए होगी। कल्पना करके देखिए कि उस समय रोजगार की स्थिति क्या होगी। अगर हम मोटे तौर पर 10 करोड़ रिटेलर्स कह लें तो इसमें से 5 करोड़ बच जाएँगे मुश्किल से, बाकी सब खत्म हो जाएँगे। आप पुस्तकें तो मंगाते होंगे, आप अपने आसपास जरा सा सोचने की कोशिश कीजिए, अपने शहर के बारे में सोचिए कि आपके शहर में पहले किताबों की दुकानें रही होंगी, एक दो ही सही, छोटी सी सही, लेकिन किताबों की दुकानें रही होंगी। आप जब रेल से सफर करते थे तो स्टेशनों पर भी छोटी-मोटी दुकानें होती थी जिनमें किताब डिस्प्ले किए हुए होते थे। क्या अब वो दुकानें हैं? न तो रेलवे स्टेशन पर हैं, न ही आपके शहर में है। तो यदि आपको किताब चाहिए तो आप किताबें कहाँ से मंगाते हैं? कहते हैं कि आप amazon से मंगा लीजिए, आप फ्लिपकार्ट से मंगा लीजिए। सारी की सारी किताबों की दुकानें गायब हो चुकी हैं। उनके बारे में सोचिए। ये E-COMERCE की ताकत है। तो दोस्तों, 10 साल में आधे बाजार पर इनका कब्जा हो जाएगा, क्योंकि इनकी जो वृद्धि दर है 2018 से जो लगातार तेजी के साथ बढ़ रहे हैं, 27% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से बढ़ रहे हैं। सिंपल वृद्धि नहीं है 27%।
चक्रवृद्धि की दर से बढ़ रहे हैं, यानी कि जो वृद्धि हो जा रही है उस पर फिर से आपको 27% की वृद्धि देनी पड़ेगी। जैसे मान लीजिए कि अभी 100 था, अगले साल बढ़ करके वो 130 हो गया, तो अब ऐसा नहीं है कि फिर 100 पर और 30 बढ़ जाएगा, 27 बढ़ जाएगा, अब 130 पर 30 बढ़ेगा। चक्रवृद्धि ब्याज दर से वृद्धि हो रही है। और फिर उन्होंने बताया कि 4 साल में ही अभी जो E-COMMERCE का जो आकार है बढ़कर दुगना हो जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही खतरनाक बात है और सच पूछिए तो बहुत ही चिंताजनक बात भी है। खासकर मंत्री जी ने एक और भी बात कही है। देखिए, मैं E-COMMERCE पर आपसे बात करने नहीं जा रहा हूं, मैं लेटेस्ट अपडेट कर रहा हूं आपको, है ना। आपको E-COMMERCE क्या है, क्या लाभ होते हैं, क्या हानियां होती हैं, इनकी तैयारी अपने ढंग से जाकर के लेक्चर सुन करके कर लीजिए, वो मेरा मकसद यहाँ है भी नहीं। मैं तो उनमें लेटेस्ट कुछ जोड़ना चाह रहा हूं, जैसे मैंने आपको डेटा दिए, ये लेटेस्ट है। मंत्री जी ने एक और भी बात कही, वो कही कि खासकर जो ये E-COMMERCE कंपनी है, ये इलेक्ट्रॉनिक और वस्त्र परिधान, बने बनाए वस्त्र जो आते हैं, रेडीमेड कपड़े, इनमें बहुत ज्यादा मार्जिन वाली छूट देते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन आप रिटेलर के पास जाइए तो कहेगा पच्चीस हजार रुपए की है, और पता लगा कि आप E-COMMERCE के जरिए बीस हजार में मंगवा लीजिए। मोबाइल का अनुभव आपको होगा ही, लैपटॉप का अनुभव आपको होगा ही। कल्पना कीजिए कि आज से दस साल पहले आपके आसपास, आपके बाजार में मोबाइल की कितनी दुकानें थी और आज मोबाइल की कितनी दुकानें रह गई हैं। इक्के दुक्के दुकानें बची होंगी, क्योंकि आप बाकायदे E-COMMERCE के जरिए सामान मंगा रहे हैं। आपको लगता है कि ये बहुत सस्ता है और सस्ता है भी। तो ये पहले क्या करते हैं, सीधी सी बात है कि ये दुकानों को खत्म कर दो, चीजें सस्ती सस्ती बेच करके, सस्ती सस्ती बेच करके इन्हें खत्म कर दो। अब उपभोक्ता तो जो है वो सस्ती चीजें ही मंगाएगा, ब्रांड वही है, सब कुछ वही है और उसको सस्ते में मिल रहा है, तो वो तो सस्ती चीज लेगा। तो ये दुकान बंद हो जाएंगे, इसके बाद फिर आगे देखा जाएगा। तो दोस्तों, इनके पास हमें बाहर निकाल देने की जो ताकत है वो बहुत जबरदस्त है। धन की शक्ति है, ये आपके खिलाफ केस लड़ने के लिए तैयार है। दुनिया भर का पैसा वकीलों को देते हैं ताकि इनके ऊपर कोई केस न कर सके, और यदि कोई केस कर भी देता है तो वो जीत न सके। ये बात मैं इस रूप में कह रहा हूं कि मंत्री जी ने इसका भी उल्लेख अपने भाषण में किया था। दोस्तों, आप जब मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे तो आपको एहसास होगा कि नहीं, ये तो घंटी न होकर के एक प्रकार का बहुत ही जबरदस्त नगाड़ा है। तो फ्रेंड्स, इस विषय पर आज बस इतना ही, और इसी के साथ ही अब आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार।